Badrinath धाम में रिकॉर्ड बर्फबारी हुई है तो वहीं इस बार बद्रीनाथ धाम के कपाट भी जल्दी 30 अप्रैल को खुल रहे हैं और ऐसे में यहां हुई जबरदस्त बर्फ परेशानी भी बन सकती है, क्योंकि बद्रीनाथ धाम में मंदिर के अलावा बाकी सब बर्फ की आगोश में आ चुका है। यहां तक कि नजर घुमाओ सिर्फ बर्फ ही बर्फ नजर आ रही है चारों तरफ। बद्रीनाथ धाम पहुंचने का रास्ता भी जगह-जगह ग्लेशियर आने से पूरी तरह से बंद पड़े हुए हैं। सबसे बुरा हाल कंचनगंगा नाले का है, जहां सबसे बड़ा ग्लेशियर आया हुआ है। वहीं बर्फ हटाने का काम अभी भी चल रहा है। ये तस्वीरें भी आपको हम दिखा रहे हैं किस तरह से आप देख सकते हैं चारों तरफ जो बर्फ ही बर्फ है वो नजर आ रही है, क्योंकि इस बार रिकॉर्ड तोड़ बर्फबारी हुई है। हालांकि कपाट यहां पर खोल दिए गए हैं, लेकिन अब यहां पर श्रद्धालुओं के लिए परेशानी हो सकती है, क्योंकि जगह-जगह रास्तों पर बर्फ जमा है। ऐसे में श्रद्धालुओं को यहां दर्शन करने के लिए मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है।